कोरोना महमारी से जहां एक और लोग बीते एक सास से परिशान है तो दूसरी और अब ब्लैक पंकर्स म्यूकर माइकोसेस जैसी बीमारिया भी अपने पाव पसारी है म्यूकर माइकोसिस की बीमारी किस कारण होती है और इस बीमारी के इलाज के लिए कौन सी दवायों का उपयोग क्या चाता है इसकी जानकारी साजा की है नापुर डिस्टिक केमिस्ट एंड ड्रगिस असोशेशन के सेक्रिटरी हेतल ठककर द्वारा कोरोना से इम्मिनिटी कम होती है जिस कारण म्यूकर माइसोसिस फंगस इंफेक्शन का प्रमान काफी बढ़ती वे दिखायती रहे इस बीमारी के इलाज के लिए एंफोटेरिसिन भी फोर्टॉन भी इंजेक्शन दी चाती है लेकिन जिस तरह म्यूकर माइसोसिस बीमारी बड़ी तेजी से बढ़ती वे देख रही है इससे लगने पाली दवा की किल्लत भी अब होने लगी है जिसे देखती वे इस दवा की कारा पासारी हो सकती है ऐसा नावपूर डिस्टिक केमिस्टान ड्रकेज असोशेशन के सेक इलान कंपनी का आता भारत सिरम का आता बहुत सी कंपनी आट-10 कंपनी इसको बनाती है और इसका जो डोसे ये पर्टिकुलर 6 वायल डेली का डोस है और 120 वायल पर पेशेंट को कंजम्शन इसका अप्रोक्सिमेटली अक्वाडिंग टू वेट लगता है यह एंटी फंगली के इफेक्ट आ रहा है और उसके कारण से यह मैकोसिस हो रहा है लोगों को और यह ऐंटी फंगल कंवर्ट हो रहा है दीरे दीरे वह एक्चुली नोस से आख में जाता है आक से ब्रेन में जाता है और पिर उसके बाद यह पूरे ओर्गन फो इफेक्ट करता है पहले इसका डिमांड नहीं के बराबर था लेकिन क्या क्योंकि अभी ब्लैक म्यूकस जो फॉर्म हो रहा है उसमें यूसेज इसका बढ़ गया है कोविड पेशेंट्स के कारण और इसलिए इसकी जो सेल है वो बहुत याने अप्रोक्सिमेटली 400-500 ताइम् साथी फिलाल में तो जिता जो जो शॉर्टेजेज है मेडिसेंस उसमें कुछ दो चार पांच ही है जैसे के अपन सब देख रहे हैं के वही टोसी वगेरे जो शॉर्टेजेज चल रहे हैं अभी यह नया डिजीज सामने आया है तो इसके कारण से यह वाली जो मेडिसेंस है साथी हेतल थाकुर्दवारा बताया क्या है के म्योकर माइकोसिस के मरीजो को दवा छेवाई लगती है क्यामरा परसन अकलेश भारत वाज के साथ शिती चातेश मुक की रिपोर्ट